दोस्तों आप सभी लोगों का हमारे इस यूटूब चैनल पर स्वागत थे जैसा कि आप सभी लोग हमारे इस वीडियो की थमनेल में देख चुके होंगे आज के इस वीडियो के माद्यम से हम आपको B.A.L.L.B. सेकेंड सेमिस्टर एक्जामिनेशन जून दो हजार बाइस के कुश्चन पेपर लेकर आएं हैं दोस्तों आपको हमारे वीडियो की पिले रिष्ट पर चले जाना है वहाँ पर आपको पिछले साल के प्रिवियस एर्स कुश्चन पेपर मिल जाएंगे आज का सब्जेक्ट है इस्पेसल कॉंटेक्ट सेकेंड अगर आपको कॉंटेक्ट लाका नोट्स चाहिए तो आप हमारे वाटसब नमबर पर मैसेज कर सकते हो दोस्तों एक्जाम का जो पेपर है और है किसे भी इन्वर्शिटी का हो जो महात्पोन होते हैं प्रिष्णे एक्जामिनार उन्हीं प्रिष्णों को ही रिपीट करता है एक्जाम में आपको दस प्रिष्णे दिये जाते हैं दस में से पांच प्रिष्णे करने पड़ते हैं पिटेक प्रिष्णे 12 नमबर का होता है अगर आपने इन प्रिष्णों को अच्छे से तयार कर लिया तो आने वाले समय में आपका बी ए एलल्वी सेकंड सेमिस्टर का एकजाम होगा तो इन दस प्रिष्णों में से कम से कम पांच प्रिष्ण तो पूछे ही जाएंगे इसी पेपर से पहला प्रिष्ण पूछा गया था अभी करण के निर्मान के बिभिन तरीके कौन कौन से है अभी करता के अपने मालिक के पिती अधिकारों और कर्तबों का बर्णन कीजिए दोस्तो एह पहला प्रिष्ण पूछा गया था इसके बाद दूसरा गिर्वी कौन कर सकता है क्या गिर्वी किया जा सकता है गिर्वी और उपनिधान में अंतर को इसपश्ट कीजिए इसके बाद तीसरा छती पूर्ती की संविदा क्या होती है छती पूर्ती की संविदा और पित्या भूती की संविदा में अंतर को इसपश्ट कीजिए इसके बाद चोथा प्रिश्ण पूछा गया था एक्जाम में फर्म का पंजी करण कैसे होता है फर्म के पंजी करण और गेर पंजी करण के क्या प्रभाव होते है इसके बाद पंजमा माल बिक्रे की संब्धा में पित्या भूती और आस बासन को रिस्पष्ट कीजिए इसके बाद छटमा प्रिश्ण पूछा गया माल बिक्रे की संब्धा के अवस्यक तवत्तों का उलेग कीजिए इसके बाद सात्मा एक भागीदार के बिबक्षित प्राधिकार का बर्णन सुसंगत बाद बिदियों के साथ कीजिए एदी कोई हो इसके बाद आठमा प्रिश्ण पूछा गया था एक प्राक्रम लिखित क्या है इसके बाद नौमा चैक के अनादर से सम्मन्दित बिदि का बर्णन कीजिए इसके बाद दसमा प्रिश्ण पूछा गया माल बिक्रे अधिनियम के आंतरगत माल की ओधारना को इसपश्ट कीजिए क्या निमलिकित माल है एधि हां तो कारण इसपश्ट कीजिए बिद्धुत दूसरा सिक्के तीसरा लकडी दोस्तो एह दस प्रिश्ण बिए एललवी सेकेंड सेमिष्टर कॉंटेक्ट सेकेंड की पेपर में पूछे गए थे अगर आपने तीन साल पुराने प्रिवियस एर्स कुष्चन पेपर तयार कर लिए तो आपके बहुत अच्छे नम्मर आएंगे आपको हमारे वीडियो की पिले लिष्ट पर चले जाना है वहाँ पर आपको 4-5 साल पुराने प्रिवियस एर्स कुष्चन पेपर मिल जाएंगे दोस्तो धन्यवाद जय हिंद जय भारत